Lawrence Islary is the UPPL candidate. He is with Joydeep Hazarika. Lawrence Islary, Islary ji, good, very good morning to you. तो अब क्या सोच रहे हैं अभी? रिजल्ट निकलने वाला है कई घंटे के बाद।
Good morning good morning. जी जी जी, शुरू से मेरा कॉन्फिडेंस था और आ, आज भी है, आ, क्योंकि सारी एग्जिट पोल कोकराझार ईस्ट यूपीपीएल को जीतने का आ, दे रहा है। तो शुरू से मेरा उम्मीद था, आ, विश्वास था कि इस बार आ, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से यूपीपीएल का पार्टी यानी बीजेपी हमारा आ, जो अलायंस का कैंडिडेट हूँ मैं, मैं मेरा जीतना आ, बहुत आसान है, मैं सोच रहा था और यही होगा आज भी।
Lawrence Islary जी, 2016 में बीजेपी का पार्टनर था बीपीएफ, उन्होंने बारह, बारह से बारह ही सीट जीत लिया था। तो इस बार बीपीएफ कांग्रेस के साथ है, अभी इस बार बीजेपी के साथ आप लोग हैं, तो क्या ये बारह सीट में फिफ्टी फिफ्टी बंटवारा होगा क्या? फिफ्टी फिफ्टी होगा क्या? क्योंकि बीजेपी का खुद का अपना कैंडिडेट है, यूपीपीएल आपका दल का कैंडिडेट है, तो क्या होने वाला है?
जी देखो, आ, खुल हम यहाँ डायरेक्टली यूपीपीएल आठ सीटों में हम लोग यहाँ कॉन्टेस्ट किया है और बाकी में फ्रेंडली हमने खेला है। देखो ये इसमें जो हमारा काउंसिल एरिया है, काउंसिल में जिसका सरकार है उसके साथ जनता रहता है। तो इस बार यूपीपीएल, बीजेपी और जीएसपी का सरकार है इस काउंसिल में, तो लोगों को विश्वास है कि जिसका सरकार है उसकी साथ रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ के जो जितना भी डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ है, तो काउंसिल एरिया में काउंसिल ही करता है। इसीलिए आज बीपीएफ का साथ कोई भी नहीं है यहाँ, तो यूपीपीएल कर रहा है, जगह जगह में बीजेपी कर रहा है, इसीलिए यहाँ बीपीएफ का जीतने का कोई उम्मीद नहीं है।
ओके, तो आपका मानना है कि यूपीपीएल आठ सीटों में कंटेस्ट कर रहा है, बीजेपी में भी कंटेस्ट कर रहा है, बारह सीटों में से आपका क्या प्रेडिक्शन है, आपका क्या प्रेडिक्शन है, कितना सीट मिलेंगे? क्योंकि लास्ट टाइम 2016 में बारह सीट मिला था बीपीएफ को, मतलब बीजेपी अलायंस को बारह सीट का फायदा हुआ था, तो इस बार क्या होने वाला है, कितना सीट का आपका अनुमान लगा सकते हैं क्या आप?
हाँ, हाँ। यूपी, यूपीपीएल की तरफ से सेवन, सेवन, हम लोग सेवन सीटों में जीत, जीत पाऊंगी।
और बीजेपी को मिला के टोटल कितना होगा?
यूपीपीएल की तरफ से सेवन सीट
टोटल कितना हो सकता है बारह सीटों में आपका मित्र दल?
ग्यारह मिल सकते हैं हम लोग, ग्यारह, इलेवन, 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 टोटल इलेवन।
ओके, इलेवन मिल सकता है। Okay Lawrence Islary, thank you very much for speaking to Northeast Live.
Yes, yes,
Wish you all the best.
thank you, thank you.